Hello friends, so finally आपका इंतजार खतम, इतनी सारी डिमांज के बाद, finally अहिमसा विडियो आपके सामने है Well, अहिमसा को काफी अलग-अलग नामों से पुकारते हैं, जैसे के Humane Milk, Non-Violence Milk, Organic Milk, A2 Milk, Kind Milk, इतने सारी नाम दिये हैं काफी अहिमसा फार्म वाले लोग ये भी कहते हैं, कि हम गायों को बहुत अच्छी तरह से रखते हैं हम गायों को खुले में घास खाने देते हैं, हम गायों को उनके बच्चों के साथ रखते हैं किirmi में भी पेस्टवाद अच्छा नेकरते हम उन्हें बांघंटे भी नहीं हैं हम उन्हें बहुत अच्छी तरह से रगए बेकिन ये सुनने में तो काफी कुछ अच्छा लगता हैं लेकिन क्या फिर भी गाय का दूद्व पीना सही यह नहीं आपको कुछ ऐसे कुछशन करूँगी, जिसका सवाल आप खुद को करना है मैं आपको कोई religion या किताबी बाते नहीं करूँगी नहीं आपको यह कहूँगी कि कोई धरम में ऐसा लुखा है tänker valid सवाल करूँगी जो आप खुद सोच ख कर, खुर decision लीजेगा सो मेरा पहला सवाल है तो गाए सच में हमारे लिए दूद देती है या हम उसका दूद लेते हैं गाए दूद देती किसके लिए हमारे लिए या उसके बच्चे के लिए तो क्या आप गाए के बच्चे है या गाए आपकी मा है तो करीबन 80 लाग प्रजातियों में से कोई भी जानवर या प्रजाती ऐसी है जो दूसरे की मां का दूद पिती हो और वो भी बड़े होने के बाद तो क्या आपको सच में लगता है कि गाय एक्स्ट्रा दूद देती है क्या गाय कोई अलग प्लानेट से है या कोई चमत का रिकजीव है कि उसको इतना जादा दूद आता है कि अपने बच्चे को दूद पिलाने के बाद भी सारे इंसानों को पिलाने के लिए भी वो दूद पैदा करती है तो आहिमसा फार्म वाले ये कहते हैं कि वो गाय को दूद देने देते हैं वो बच्चे को दूद पीने देते हैं अराम से और उसके बाद जो भी एक्ष्ट्रा दूद होता है वो निकालते हैं तो क्या बच्चे को उसके बाद भूक नहीं लगती दो गंटे ब करना चीविए के एक माँ अपने बच्चे को दूद कितना और पिलाएगी और कब पिलाएगी तो यह ऐंसा फोरुद कंवाले आपको ऐसा कहते हैं कि हम गायों को अपनी तरह रखते हैं तो कौनसा इंसान अपनी मां का व्यपार करता है क्या अगर ये आपकी मां होती तो क्या आप अपनी मां के दूद का व्यपार करते हैं तो गाई को continuous दूद निकालने के लिए या तो उसको pregnant होना पड़ेगा हर साल क्यूंकि गाई अपने आप तो हर साल pregnant होगी नहीं तो फिर कैसे करते हैं यह अहिमसा वाले जैसे के सारे स्थन पाईओं को दूद आता है कुछ समय तक वैसे की गाईओं को भी दूद आता है नौ से दस महीने तक तो इसके बाद यह अहिमसा फार्म वाले क्या करते हैं अपना बिजनस बंद कर देते हैं तो अगर ये भगवान की मर्जी होती, तो क्यों भगवान ने गायों को दूद तभी दिया जब उनके बच्चे पैदा होते हैं, क्यों उनको जिंदगी भर दूद नहीं आता, क्यों इंसानों के लिए हमेशा दूद नहीं आता काफी लोग फिर भी ये कहेंगे कि गायों को काफी एक्स्ट्रा दूद आता है, वेल हाँ, हमारे नज़र ये से अगर हम देखें तो गायों को एक्स्ट्रा दूद आता है, क्योंकि हमारे लिए वो अब्रिसली ज़ादा है, अब गाय के बच्चे को 20 किलो से करीबन 600 किलो का बनना है, तो उसे कितना दूद आना चीए, और इस हसाब से अगर हम देखेंगे, तो हाती को तो उससे ज़ादा दूद आता है, तो क्यों हम हाती का दूद नहीं उसकरते हैं, और हम गाय का ही दूद उसकरते हैं, क्योंकि गाय शायद काफी हमबल और काफी ही सीधी साधा प्राणी प्राणी है, isn't it? कि या आपने कभी इस चीज को इमेजन किया है। और वाले या अहिम्सा वाले वह कितनी गायों बचाएंगे? पांच, पचास या पांच हजार गायों की बात नहीं है यहां पर रोज आपके दूद की देमांड की वज़े से आज 5,000 गाएं एवरी डे हर रोज पैदा की जा रही है और हर रोज कतल खाने बेजी जा रही है गाउशाला वाले या ये कितनी गाएं बचाएंगे अब ये सारे सवालों के बाद भी काफी लोग excuses भी देते हैं वेल आपके इन excuses की वज़े से ही आज इंडिया वन अफ दे लाजज एक्सपोर्टर ऑफ बीफ है हम हमारे टेस्ट को हमारी आदत को छोड़ना नहीं चाते और इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया है ताके हम गाएं को इंसाफ दिला सके आज हम इसीलिए लोगों को educate कर रहे हैं ताके हम गाएं को शांती से जीने दे और वैसे अगर आप मेरी जगा पर होते और आप जानते के इंडिया में किस तरह से गाएं के पर अत्याचार हो रहा है आप भी आज मेरी जगा पर आकर awareness कर रहे होते और इसीलिए हमने हमारा ये सीरीज बनाया है Dairy is Beats अगर आप जीवदया में मानते हैं अगर आप जानवरों को मदद करना चाते हैं तो हमारे पेज से जुड़े रहे है United for Compassion